नेक्स्ट देखने को मिल सकती है, जी हाँ, तीसरे नंबर पे आप देख पा रहे हैं एसबीआई यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की इस बार आपको वैकेंसी देखने को मिल सकती है साल 2024 में फार्मासिस्ट की वैकेंसी। लास्ट टू लास्ट आप देखेंगे शायद जहां तक मुझे याद आ
जैसा कि आप सुन पा रहे हैं और इस वीडियो के एंड में इधर की तरफ आपको एक वीडियो मिलेगा जिसमें हमने बात की थी साल का वो पहला वीडियो कि सर आने वाले 2024 में कौन-कौन सी वैकेंसी आने वाली है। आप सभी ने उस वीडियो को मोस्टली तो देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो यहां पे दो बड़ी ऐसी वैकेंसियां थी जिसको लेकर दो बड़े अपडेट हैं। क्या कुछ अपडेट है भैया? सर पहली वैकेंसी आपने बताया था साल 2024 में एसबीआई फार्मासिस्ट वैकेंसी आने की संभावना है और दूसरी जो है वो बीएसएफ फार्मासिस्ट वैकेंसी आने की संभावना है। अब इन दोनों वैकेंसी को लेकर सबसे बड़ी कंफ्यूजन यह है कि सर क्या एसबीआई फार्मासिस्ट बनने के लिए एक्सपीरियंस मैंडेटरी है या फिर नहीं है, डी फार्म बी फार्म के लिए क्या कितना एक्सपीरियंस जरूरी है या नहीं है, इस वीडियो लेक्चर में कंप्लीट बात करेंगे। और आने वाले समय में हम बीएसएफ की वैकेंसी के बारे में बात करेंगे क्योंकि साल 2024 में पैरामेडिकल की बीएसएफ की वैकेंसी आई है बट वहां पे फार्मासिस्ट की वैकेंसी नहीं आई है। उसका कारण यह है भैया, क्योंकि मैंने आपको देखिए अपकमिंग में एक वीडियो में बता दूंगा टोटल बीएसएफ के लिए डेडिकेटेड वीडियो जिसमें कि लगभग लगभग 230 वैकेंसी आपकी आने वाली है बीएसएफ फार्मासिस्ट के लिए। बिल्कुल डेफिनेटली जैसा कि हमने पूरा रिसर्च करके एनालिसिस करके बताया है, तो दोनों ही वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। रिक्वायरमेंट रूल्स चेंज हो चुके हैं और उसमें भी कहीं एक्सपीरियंस का सुनने को मिल रहा है, इसको भी आने वाले फर्दर नोटिफिकेशन में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज के इस वीडियो लेक्चर में कंप्लीटली हम बात करने वाले हैं कि सर एसबीआई यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में जो फार्मासिस्ट की वैकेंसी आती है, यहां पे ये वैकेंसी जो है यहां पे फार्मासिस्ट के लिए एक्सपीरियंस मैंडेटरी है या नहीं है, इस वीडियो लेक्चर में कंप्लीट बात कर लेंगे, ताकि आने वाले समय में जो भी student as a fresher wait कर रहे हैं इन सारी वैकेंसियों का, तो उनके लिए एक बहुत ही बड़ा मैसेज हो सकता है। क्योंकि हम सभी जानते हैं भैया देखिए रेलवे हो गया, ईएसआईसी हो गया, डीएसएसबी हो गया, ये सारी ऐसी वैकेंसियां हैं जहां पे लगभग लगभग फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं। मतलब रेलवे में फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल है, डी फार्म बी फार्मा है ना, ईएसआईसी में फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इस बार डीएसएसबी में फ्रेशर के लिए भी और एक्सपीरियंस के लिए भी वैकेंसी आई, तो इसलिए हमें प्रिपेयर हो जाना है कि कहां हमें जाना है, उस हिसाब से आज से ही आपको एक्सपीरियंस जो है वो लेना शुरू करना है। अब एक्सपीरियंस किस चीज का होता है इसका भी मैं इस वीडियो के एंड में आपको आइडिया दे दूंगा। सबसे पहले मैं लेके चलूंगा आपको ऑफिशियल अपडेट के ऊपर कि सर एसबीआई फार्मासिस्ट की लास्ट वैकेंसी कब आई और इसका नोटिफिकेशन जो है वो कैसा था। कि आप सभी जानते हैं ये सारे डाउट कब क्लियर होंगे, जब सर हम ऑफिशियल इसका नोटिफिकेशन जो कि साल 2021 में आया था ना, अप्रैल महीने साल 2021 में आया था, और जैसा कि हमने अनुमान लगाया था कि सर अब जो है ना साल 2024 में इसकी आने की पूरी पूरी संभावना है। अभी जो है इलेक्शन के बाद हो सकता है आपको दीपावली तक इसके नोटिफिकेशन मिले।
यहां पे पूरी पॉसिबिलिटी है, अगर नहीं नहीं मिला दिसंबर तक तो जनवरी महीने में तो ये मिलना ही मिलना श्योर है, क्योंकि लगभग लगभग चार से पांच साल इसको हो जाएंगे और उसके बाद में एक वैकेंसी देखने को जरूर मिलती है। लास्ट 2019 को आई थी, फिर 2021 को आई है, अब पॉसिबिलिटी है 24 को आने की पूरी संभावना है। जी हाँ, ये SBI Pharmacist की जो वैकेंसी आती है वो क्लरिकल पोस्ट है ना, क्लर्क की पोस्ट है। अब बात ये आती है सर ये क्लर्क है, मतलब जो ग्रेड दिया जाता है वो क्लर्क का है, बट वैकेंसी किसकी है, फार्मासिस्ट की। मतलब एसबीआई यानी कि देश का सबसे बड़ा जो बैंक है उनके पास भी हॉस्पिटल या क्लिनिक की फैसिलिटी है जहां पे एमबीबीएस डॉक्टर, स्टाफ नर्स सभी जो अपॉइंटमेंट होते हैं। ये वैकेंसी 2021 में आई थी, लगभग लगभग 67 पोस्टों पे आई थी। इसकी एज लिमिट भैया 30 साल रहती है और इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है रिटन एग्जाम होता है, फिर आपका इंटरव्यू रहता है, है ना। ये स्टेज वाइज जो है वो आपकी पोस्टिंग होती है, मतलब कहां कितनी वैकेंसी अवेलेबल है उस हिसाब से एक दो एक दो वैकेंसी होती है। टोटल मिला के आप देखेंगे तो 67 वैकेंसी थी। यहां पे कंफ्यूजन क्या है सर एक्सपीरियंस को लेकर, तो सबसे बड़ा सवाल देखिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन की मैं बात करूं तो जी हां भैया डी फार्मा है ना, डिप्लोमा इन फार्मेसी, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूं ताकि आपको अच्छे से दिख जाएगा। जी हां, डी फार्मा यानी कि डिप्लोमा इन फार्मेसी और बी फार्मा है ना, B pharma, M pharma, pharm D, सभी कैंडिडेट जो है वो यहां पे एलिजिबल है, कोई दिक्कत नहीं है। यहां तक समझ में आ गई सर। एक्सपीरियंस, वर्क एक्सपीरियंस, तो जी हां भैया यहां पे वर्क एक्सपीरियंस मैंडेटरी है। कैसे सर कि पहली जो क्वालिफिकेशन यानी कि डी फार्मा वालों को कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए as a pharmacist, as a compounding का, ability to first aid treatment सब कुछ आपको आना चाहिए। और next to next B pharma, M pharma, pharm D वालों को ओनली फॉर वन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए, ऐसा कुछ यहां पे मेंशन है और आने वाली वैकेंसी में भी ऐसा ही आपको देखने को मिलेगा। लगभग लगभग 90% सब कुछ सेम रहता है जब तक रिक्वायरमेंट रूल्स चेंज नहीं होते। सर एग्जाम का पैटर्न, तो जी हां यहां पे आप देख पा रहे हैं 25 25 50 25 25 50 यानी कि 100 प्लस 50 यानी कि 150 क्वेश्चन आते हैं, 200 मार्क्स के रहते हैं, नेगेटिव मार्किंग यहां पे रहती है और इस हिसाब से ये एग्जामिनेशन पेपर आपको रहता है। अब इसका पुराना पेपर का कैसा पैटर्न था, कैसा एग्जामिनेशन लेवल था, वो आपको अपकमिंग में हमारी वेबसाइट पे, हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पे मैं आपको इसका पुराना पेपर जो है वो अवेलेबल कराऊंगा, जिससे कि आपको पता चल जाएगा SBI Pharmacist में कैसी कुछ वैकेंसी और कैसे लेवल आता है। यहां पे जो कंफ्यूजन थी वो यही थी कि सर एक्सपीरियंस मैंडेटरी है, तो जी हां भैया बी फार्मा कैंडिडेट को एक साल का और डी फार्मा कैंडिडेट को तम तीन साल का एक्सपीरियंस जो है वो मैंडेटरी है। और इसी को लेकर बीएसएफ के जो रिक्वायरमेंट रूल्स चेंज हुए उसमें भी चेंजेस है, अपकमिंग उसको भी हम कवर करेंगे। बट जो सवाल था, कहने का मतलब यह है कि भैया देखिए कुछ ही वैकेंसियां है ऐसी सेंट्रल गवर्नमेंट की जहां पे लगभग लगभग फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल है, बट कुछ ऐसी स्पेसिफिक वैकेंसियां हैं जैसे कि देखिए बैंकिंग सेक्टर में फार्मासिस्ट, तो वहां पे ऑलरेडी उनको एक एक्सपीरियंस पर्सन चाहिए, इसलिए यहाँ पे एक्सपीरियंस मैंडेटरी है। बट जिन जिन संस्थान के पास बड़े-बड़े हॉस्पिटल है, जैसे रेलवे हो गया, ईएसआईसी हो गया, जिनके पास हॉस्पिटल है, पूरी फैसिलिटी है, काम सीखने का अनुभव ले सकता है, तो वहां पे एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं होती, वहां पे fresher candidate as per exam basis पे लिए जाते हैं। बट आपको देखना होगा अगर बैंक सेक्टर है तो बैंकिंग में तो भैया आपको एक्सपीरियंस थोड़ा बहुत होना चाहिए, क्योंकि फ्रेशर को वहां काम सिखाने वाला जो है वो बहुत ही लिमिटेड लोग हैं। इस चीज से जो है वो चीजें चलती है और यहां तक हमें चीजें समझ में आ गई। और इससे भी ज्यादा अच्छी लेवल की अगर आपके पास एक्सपीरियंस हो गया है, इसलिए मैं हमेशा आपको बोलता आया हूं भैया कि अगर आपने B pharma, M pharma, D pharma कुछ भी कर लिया है, एटलीस्ट कोशिश कीजिए लगभग लगभग किसी गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे लग जाइए, वो एज ए pharmacist आपका एक्सपीरियंस काउंट होता है। या फिर अगर गवर्नमेंट में नहीं है तो कम से कम 200 बेड वाले हॉस्पिटल में कहीं एज ए pharmacist वर्किंग कीजिए, ये भी एक्सपीरियंस आपका काउंट होगा। एक्सपीरियंस लेना जरूरी है और साथ-साथ में तैयारी भी करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। बट डेडिकेटेड आप ऐसी तैयारी कर रहे हैं जिसमें एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, जैसे रेलवे वगैरह, तो आपकी इच्छा है। बट मेरा ऐसा मानना है कि कई बार वैकेंसी आने में अगर समय है, हमें पता है चुनावी दौर है, वो है, ये है, अभी समय लगेगा, तो आप एक्सपीरियंस लेंगे तो कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट ही मिलने वाला है। बस साथ आप में साथ-साथ तैयारी भी करनी बहुत ज़रूरी है। और तैयारी के लिए आप सभी जानते हैं हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे one of the best study material for all pharmacist examination के लिए, जिस study material में आपको बुक, पुराने पेपर, कैसे पढ़ना है, सब्जेक्ट वाइज सब कुछ अवेलेबल हो जाएगा, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है, जो तैयारी कर रहे हैं, मान के चलिए one of the best study material है, अगर वो पढ़ लिया आपने, डेफिनेटली आने वाले सभी pharmacist Exam में आपको हेल्पफुल होने वाला है। तो भैया लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है, इंटरेस्टेड है तो ज्वाइन कर सकते हैं। कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। होपफुली काफी सारे स्टूडेंट को जो सवाल था वो पूरा हुआ। Keep watching, stay tuned.